Hello students, welcome back to my channel this side Siddhi. And आज की क्लास में हम लोग MHI 04 political structure in India का एक टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं। तो आज का जो टॉपिक होगा हमारा वो होगा बहमनी साम्राज्य के ऊपर। इससे पहले हम लोगों ने विजयनगर साम्राज्य के बारे में ऑलरेडी कुछ 3 से 4 वीडियो में डिस्कस कर लिया था। जिस तरीके से आपके एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं वो सब कुछ मैं वहाँ पर डिस्कस कर चुकी हूँ। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो लिंक डिस्क्रिप्शन में है, नहीं तो आप प्लेलिस्ट में जाकर के भी चेकआउट कर सकते हैं। तो बहमनी साम्राज्य से भी आपके एग्जाम में कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं, कभी-कभी 20 मार्क्स का तो कभी-कभी 10 मार्क्स से भी यहाँ से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेगा। तो चलिए आज स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि बहमनी साम्राज्य में आज आपको इसमें क्या-क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें पढ़नी है। तो आपके एग्जाम में अगर ये क्वेश्चन आएगा तो आपको यही लिखना है अपने एग्जाम में। साथ ही साथ मैं आप सबको ये भी बता दूं कि ये सिर्फ IGNOU MA history वाले स्टूडेंट के लिए ही नहीं, आप किसी भी एग्जाम की तैयारी करें, कोई भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम की, कोई भी एंट्रेंस एग्जाम की, कोई भी टीचिंग एग्जाम की, तो ये वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाली है। तो ये जो आपका टॉपिक होने वाला है ये सभी के लिए, हर एक एग्जाम के लिए। ओके, तो चलिए अपने आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना, साथ ही साथ मेरी वीडियो के एंड तक बने रहना, क्योंकि एक ही वीडियो में हम पूरा ही बहमनी साम्राज्य को आज कंप्लीट करने वाले हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी आज की क्लास को। देखते हैं कि MHI 04 का ये आपका टॉपिक है बहमनी किंगडम्स। ओके, तो यहाँ पर हम स्टूडेंट समझेंगे, इसको डिटेल में समझेंगे। आप चाहे इंग्लिश वाले स्टूडेंट हो चाहे हिंदी, आप में से किसी को कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, क्योंकि मैंने यहाँ पे दोनों ही बाइलिंगुअल यहाँ पे तैयारी की क्योंकि किसी भी स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम ना आए। तो जैसे कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं जो बहमनी साम्राज्य है, अगर हम इसके टाइम पीरियड की बात करेंगे तो यहाँ पर आप देखेंगे इसका टाइम पीरियड कितना है, 1347 से लेकर के 1527 तक। ठीक है, आपको इसका टाइम पीरियड सबसे पहले पता होना चाहिए। इससे पहले हमने ऑलरेडी विजयनगर को डिस्कस कर लिया था, जिसमें मैंने बताया था जो विजयनगर का साम्राज्य है वो किसके लिए था, वो हिंदुओं के लिए था। लेकिन अगर मैं यहाँ बहमनी साम्राज्य की मैं बात करूँ तो ये एक मुस्लिम के लिए था। ठीक है, ये दो हिस्सों में राज्य को बांटा गया था। क्लियर हो गया। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और समझते हैं। सबसे पहला पॉइंट आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं, तो बहमनी साम्राज्य जो है हमारे भारत के इतिहास का अगर आप देखोगे Muslim state of the Deccan in southern India. तो अगर हम बात करेंगे जो हमारा बहमनी साम्राज्य है वो हमारे दक्षिण भारत में दक्कन का एक क्या था, मुस्लिम राज्य था। ठीक है, अगर हम विजयनगर की मैंने आपको बताया तो वो हिंदू का साम्राज्य था। ठीक है, लेकिन हमारा जो बहमनी है ये आपका मुस्लिम स्टेट है, वो भी डेक्कन वाले हिस्से में। जैसे कि आप लोग यहाँ मैप में देख सकते हैं, जो रेड वाला आपका ये पूरा सर्कल है, ये पूरा हिस्सा किसका है, बहमनी साम्राज्य का। ठीक है, डेक्कन वाला ये पूरा हिस्सा। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे और आगे समझेंगे कि बहमनी साम्राज्य को अगर मैं बात करूं, यहाँ पर जो नोबल्स थे, जो हमारे बहमनी साम्राज्य के जितने भी नोबल्स थे उनको दो हिस्सों में कैटेगराइज किया गया था, दो हिस्सों में इन्हें बांटा गया था। पहला अगर हम बात करेंगे तो पहला आपका है हफाकिस और दूसरा है आपका डेक्कन। ये दो हिस्सों में बहमनी साम्राज्य के नोबल्स को यहाँ पे कैटेगराइज किया गया था। अगर मैं बात करूँ डेक्कन का मतलब यहाँ पे क्या होता है, Deccan were noble of native origin. तो डेक्कन में कौन आते हैं, जितने भी मूल निवासी थे, जो नेटिव प्लेस आप सबको पता है ना, नेटिव प्लेस नेटिव ओरिजिन वो होता है जहाँ पर हमारा जन्म हुआ होता है, जहाँ हम पैदा होते हैं, ठीक है, वो होते हैं डेक्कन, यानी कि वो सारे नॉबल्स जो जहाँ वहीं पर पैदा हुए हैं वहीं रहते हैं। लेकिन अगर मैं बात करूँ आपकी अफाकिस की, तो ये एक फॉरेन ओरिजिन थे, ये एक विदेशी मूल थे, ठीक है, जो कि बाहर से आए हुए थे। तो आपको ये दोनों में डिफरेंस याद रखना है अच्छे से। पहली बात आप लोगों को टाइम पीरियड समझ में आ गया। दूसरा हमने देखा कि ये मुस्लिम का राज्य है। तीसरी बात हमने यहाँ पे ये देखी कि यहाँ पर नॉवेल्स को दो हिस्सों में कैटेगराइज किया गया था, एक थे अफाकिस, एक थे डेकिनिस। अफगानिस वो कौन थे, ये अफाकिस थे जो एक फॉरेन ओरिजिन थे, और जो हमारे डेकिन्स के जो नॉवेल्स थे वो नेटिव ओरिजिन थे, यानी कि वो खुद के नेटिव प्लेस यानी कि मूल निवासी थे। अगर मैं बात करूं कि बहमनी साम्राज्य जो है आप सबका ये किसने फाउंड किया था, तो ये आप सभी को पता होगा मैक्सिमम स्टूडेंट को कि it was founded by Alauddin Hasan Bahman Shah. ये एग्जाम में पूछा जाता है, ये आपको बात पता होनी चाहिए और आपको ये अपने एग्जाम में आंसर में ज़रूर लिखना है कि बहमनी साम्राज्य जो है इसकी स्थापना किसने की थी, अलाउद्दीन हसन बहमन शाह ने की थी, वो भी कब, 1347 में। और साथ ही साथ अगर आपसे एग्जाम में ये भी याद रखना है कि अलाउद्दीन हसन बहमन शाह को और क्या हसन गंगू के नाम से भी जाना जाता है। इन्होंने क्या किया था, ठीक है, इन्होंने क्या किया था, मोहम्मद बिन तुगलक की, मोहम्मद बिन तुगलक आप सभी जानते हैं, तो दिल्ली सल्तनत के साथ ये क्या थे, खिलाफ थे, और इन्होंने मोहम्मद बिन तुगलक के साथ क्या किया था, विद्रोह किया था। किसने, हसन गंगू ने। क्लियर हो गया। इन्होंने क्या किया था, मोहम्मद बिन तुगलक, ये मोहम्मद बिन तुगलक कौन है, आपके दिल्ली के सल्तनत थे, ठीक है, तो दिल्ली के सुल्तान इन मोहम्मद बिन तुगलक के साथ इन्होंने क्या किया था, विद्रोह किया था। तो सबसे पहले आपको ये बात, ये पॉइंट आपको जरूर याद रखना है कि हसन गंगू या फिर अलाउद्दीन हसन बहमन शाह, जिन्होंने बहमनी साम्राज्य की स्थापना करी थी। क्लियर हो गया। आगे बढ़ेंगे। आगे बढ़ने से पहले मैं आपको ये मैप दिखा दूं, ये पूरा मैप है और जैसे कि मैंने आपको बताया कि पूरा ये डेक्कन वाला हिस्सा, जो रेड वाला हिस्सा आप लोग यहाँ पे देख रहे हैं, ये पूरा का पूरा किसका है, मुस्लिम का राज्य था, ठीक है। क्लियर हो गया यहाँ तक आपको। आगे बढ़ेंगे। नेक्स्ट अगर हम बात समझेंगे तो बहमनी साम्राज्य की जो पहली, अगर हम बात करेंगे, जो पहली राजधानी थी वो आपकी गुलबर्गा थी, लेकिन बाद में क्या हो गई, वो कैपिटल चेंज करके क्या इनकी राजधानी फिर क्या बन गई, बीदर बन गई। तो बीदर इसकी राजधानी थी। कैपिटल भी आपको याद रखने हैं, आपके एग्जाम में जब ये क्वेश्चन पूछा जाएगा बहमनी साम्राज्य के बारे में आपको लिखना है, तो ये सारे पॉइंट आपको अपने एग्जाम में लिखने कंपलसरी हैं। क्लियर हो गया आपको? उसकी स्थापना किसने करी है, वो कितने हिस्सों में बटा, उसकी राजधानी क्या थी, इसकी इन्होंने किसके खिलाफ विद्रोह किया था, ये सारे पॉइंट एग्जाम में लिखने कंपलसरी होते हैं। दूसरी अगर हम बात करेंगे, जो बहमनी किंगडम है, जो बहमनी साम्राज्य है, इसका कल्चरल लिंक साउथ और नॉर्थ के साथ था। जितने भी दक्षिण और उत्तर के बीच के जो सांस्कृतिक कड़ी के रूप में ये लोग साथ में क्या काम करते थे। नेक्स्ट अगर आप पॉइंट देखोगे, ये जो किंगडम है, अगर ये पूरा बहमनी साम्राज्य का जो आप राज्य देखोगे, पूरा नॉर्थ से साउथ तक, उत्तर से दक्षिण तक और ईस्ट से वेस्ट तक, पूरब से पश्चिम तक ये फैला हुआ था। अगर मैं बात करूं नॉर्थ से लेके साउथ तक, ये वैनगंगा नदी से कृष्णा नदी तक फैला हुआ था। और अगर मैं ईस्ट से वेस्ट, पूरब से पश्चिम की ओर की बात करूं, तो ये बौगिर से दौलताबाद तक फैला हुआ था। ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। जो बहमनी साम्राज्य है, ये पूरा इस राज्य जो है नॉर्थ से लेके साउथ और ईस्ट से लेके वेस्ट तक कहाँ तक ये फैला हुआ था, ये दोनों पॉइंट आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे, देयर वाज टोटल 14 बहमन सुल्तान। अगर हम बात करेंगे तो बहमनी साम्राज्य में टोटल कितने, 14 बहमन सुल्तान रह चुके हैं। The Bahmani empire were always at war with Vijayanagar empire. आप ये बात जानते हैं कि बहमनी साम्राज्य का जो है हमेशा से विजयनगर साम्राज्य के साथ क्या चला है, दुश्मनी चली है। ये दोनों आपस में क्या इनका युद्ध चलता रहा है, ठीक है। किस लिए, डेक्कन पे कंट्रोल करने के लिए। ये रेड वाला हिस्सा आप देख रहे हैं, इसको पाने के लिए, इसको कैप्चर करने के लिए बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य में दोनों में आपस में इनके युद्ध चलते रहे हैं, ताकि इन ये इस वाले हिस्से में यहाँ पे कब्जा कर सके, इसको जीत सके। इसीलिए इन दोनों के बीच में आपस में लड़ाइयाँ होती रही हैं। यही मैं बात करूँ, Firoz Shah invaded Vijayanagar and defeated Krishna Deva Raya first. तो यहाँ पर फिरोज शाह ने क्या करा था, विजयनगर पे आक्रमण कर दिया था और कृष्णा देव प्रथम जो है उनको हरा दिया था। तो कृष्णा देवा राय आप लोग जानते हैं विजयनगर रूलर के सबसे इम्पोर्टेंट पावरफुल रूलर ये रह चुके हैं, ठीक है। और उसके नाम आज हम उनको जानते भी हैं, तो ये सबसे फेमस है। तो यहाँ पर फिरोज शाह ने क्या करा, जैसे कि मैंने आपको क्या बताया, यहाँ पे बहमनी एम्पायर के लोग और विजयनगर एम्पायर के लोग ये दोनों आपस में लड़े।
बहमनी साम्राज्य की तरफ से फिरोज शाह आए थे और विजयनगर एम्पायर से कृष्णदेव राय थे, जिसमें विजय किसने प्राप्त करी थी? फिरोज शाह ने विजय प्राप्त करी थी, ठीक है। कृष्णदेव राय को यहाँ पर इन्होंने हरा दिया था। और ये दोनों किस लिए लड़ रहे थे? ताकि ये इस डेक्कन वाले हिस्से को, जो आप ये देख रहे हैं रेड वाला मार्क, इस वाले हिस्से को अपने हिस्से में लाना चाहते थे, जीतना चाहते थे। यहाँ तक आप सबको बातें क्लियर हो गई। आगे बढ़ेंगे। इसके बाद अगर हम बात करेंगे, अभी मैंने आपको क्या बताया था कि बहमनी साम्राज्य जो है पहले उसकी राजधानी गुलबर्गा थी, बाद में बिदार हुई। तो ये किसने बदली थी, ये कैपिटल जो है, ये राजधानी जो है वो किसने शिफ्ट की थी? तो वो थे अहमद शाह वली। तो अहमद शाह वली ने राजधानी को गुलबर्गा से किसमें कर दिया था? बिदार में शिफ्ट कर दिया था। नेक्स्ट पॉइंट जो आपको याद रखना है वो ये है, अब हम बात करेंगे मोहम्मद शाह द्वितीय की। तो मोहम्मद शाह जो थर्ड थे, became the sultan at the age of nine. तो मोहम्मद शाह तृतीय की अगर हम बात करेंगे तो जब ये नौ साल के थे तब ये क्या बने थे? सुल्तान बने थे। कब? जब इनकी जो भाई थे, उनकी, उनका भाई कौन था? निज़ाम शाह और महमूद गवन। ये दोनों की दोनों जो थे, महमूद गवन और सुल्तान, ये क्या थे? महमूद गवन ने प्रधानमंत्री के रूप में यहाँ पे काम भी किया था। तो इनके मरने के बाद यहाँ पर जो राजा बना, सुल्तान जो बना था, वो कौन बना था? मोहम्मद शाह तृतीय ने यहाँ पर फिर राजगद्दी संभाली थी, फिर वो बने थे यहाँ के सुल्तान। आगे अगर हम बात करेंगे तो बहमनी साम्राज्य ने क्या किया था, महमूद गवन के समय पर अपने, इन्होंने क्या करा, पूरे एम्पायर को बहुत ही ऊपर लेवल पे पहुंचा दिया था, चरम सीमा पे, मतलब जिसे कहते हैं ना बहुत अच्छा। तो ये बहुत अच्छे मंत्री थे, इन्होंने अपने राज्य को बहुत ही आगे बढ़ाया, बहुत ऊंची सीमा तक बढ़ाया था। आगे अगर मैं बात करूं कि बहमनी डायनेस्टी का, आपके बहमनी साम्राज्य की अगर मैं बात करूं, इसका जो आखिरी रूलर है वो कौन थे? कलीमुल्ला। ठीक है, ये आपको नाम याद रखना है। तो कलीमुल्ला थे बहमनी वंश के अंतिम राजा। ये सारे पॉइंट आपको याद रखना है, ठीक है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ तक आप सबको समझ में आ गया। आपके एग्जाम में स्टूडेंट कुछ भी टॉपिक आपके एग्जाम में अगर पूछा जाता है तो सबसे पहले आपको याद रखना है कि आपको उसका इंट्रोडक्शन जरूर देना है, ठीक है। साथ में आपको इग्नू वाले स्टूडेंट हैं तो आपको ये बात याद रखनी है कि 500 वर्ड के अंदर आपको अपने 20 मार्क का क्वेश्चन कंप्लीट करना है, ठीक है। ज़्यादा यहाँ पे आप नहीं लिख सकते हैं, ज़्यादा लिखेंगे तो मार्क्स आपके वहाँ पे डिडक्ट कर दिए जाते हैं। तो आपको क्वेश्चन में जो पूछा गया है पॉइंट टू पॉइंट उतनी ही बातें बोलनी है, कुछ भी मत लिखाना वरना आपके एग्जाम में मार्क्स अच्छे नहीं आएंगे। तो जैसे कि मैंने अभी आप लोगों को बताया था कि महमूद गवन के टाइम पर, जो कि मिनिस्टर थे उस समय के, वहाँ के एम्पायर के मंत्री थे, उनके समय पर जो बहमनी साम्राज्य है बहुत ऊंचा पहुंचा था, बहुत ही जेनिथ, बहुत ही ऊंचे लेवल तक पहुंच चुका था। अच्छी इनकी यहाँ पे हमें एम्पायर साम्राज्य देखने को मिलता है। तो चलिए अब हम कुछ महमूद गवन के बारे में पूरा डिस्कस कर लेते हैं, इनसे इम्पोर्टेंट क्या-क्या पॉइंट्स या फैक्ट है जो आपको अपने एग्जाम में लिखने हैं।
तो अगर हम महमूद गवा की बात करेंगे तो महमूद गवा जो है ही वॉज अ ईरानियन, तो वो जो बाय बर्थ, ठीक है, तो बाय बर्थ अगर देखा जाए तो वो क्या थे, ईरानी थे और साथ ही साथ एक ट्रेडर थे, यानी कि व्यापारी थे। तो हमने अभी तक ये जाना कि उनका जो महमूद गवन के बारे में अगर आप देखोगे तो महमूद गवा जो है जन्म से ही क्या थे, वो ईरानी थे और साथ ही साथ वो व्यापारी थे। फिर उन्हें हुमायूं शाह ने, हुमायूं शाह ने इन्हें एक क्या दी थी, उपाधि दी गई जिसका नाम था मलिक उल तुज्जर, यानी कि जो चीफ होते हैं ना मर्चेंट के, यानी जो व्यापारी के जो प्रमुख होते हैं, उनका इन्होंने क्या दिया था, महमूद गवन को क्या दिया था इन्होंने, ये एक उपाधि दी थी। तो आपको ये पॉइंट याद रखना है और ऐसे ही ऐसे पॉइंट अगर आप अपने एग्जाम में लिखेंगे तो आपके मार्क्स यहाँ बहुत अच्छे आने वाले हैं, इसलिए एक भी पॉइंट को स्किप मत करना। जितनी भी चीज़ें मैंने यहाँ पे लिखी हैं ये सब कुछ आप अच्छे से नोट्स बना लो स्टूडेंट, क्योंकि यही आप एग्जाम में लिखेंगे अच्छे तरीके से तो आप लोगों के मार्क्स आपके एग्जाम में बहुत अच्छे आने वाले हैं। क्लियर हो गया? क्योंकि अगर आप और इधर उधर की बातें लिख देंगे तो आपके मार्क्स नहीं आने वाले हैं। तो पूरा फोकस करना कि पॉइंट टू पॉइंट और इम्पोर्टेंट बातें लिखना। तो आप लोगों ने देखा कि महमूद गवा एक ईरानियन था, ठीक है, और उसको हुमायूं शाह ने एक उपाधि दी थी मलिक उल तुज्जर। क्यों? क्योंकि इनको जैसे कि अभी आपने देखा कि मैंने आपको क्या बताया, इनके समय पर जो है मैं जो हमारा बहमनी साम्राज्य है ये बहुत ही अच्छी ऊपर लेवल तक पहुंच चुका था। फिर यहाँ पे अगर आप देखोगे लगभग 20 सालों तक की बहमा, जो बहमनी साम्राज्य है इस पे ये बने रहे, ठीक है। फिर उनके नेतृत्व की अगर हम बात करेंगे तो इनके समय पर ही अगर आप राज्य देखोगे वो 8 प्रोविंस में डिवाइड हो गया था, जिसका नाम क्या रखा गया, जिसका नाम यहाँ पे रखा गया था तरफ। क्लियर हो गया। और आप इस फिगर में भी देख सकते हो ये महमूद गवन है। इन्हीं के समय पर जो हम इनका किंगडम है, जो हमारा राज्य अगर आप देखोगे ये पूरे 8 प्रोविंस में, ये 8 प्रांतों में यहाँ पे विभाजित किया गया था और जिसको क्या नाम बोला गया था, तरफ नाम इसे बोला गया था। और हर एक तरफ अगर आप देखोगे इसको गवर्न कौन करता था, जिसको बोलते थे तरफदार। क्लियर हो गया। तो प्रत्येक तरफ जो था उसको तरफदार द्वारा इसे शासित करा जाता था, गवर्न किया जाता था। The salary was paid in cash और असाइन अ जागीर। तो यहाँ पे आपको ये बात याद रखनी है, उस समय जो सैलरी पेड की जाती थी वो किस में, कैश में दी जाती थी। क्लियर हो गया, या फिर जागीर के रूप में दी जाती थी। ये आपको मैं बता रही हूँ महमूद गवा के समय पर ही सारे पॉइंट आपको याद रखने हैं। यहाँ पर आपने देखा इनके समय पर राज्य जो है वो 8 प्रांतों में बट गए, जिसको तरफ के नाम से हम लोग जानते हैं, और हर एक तरफ को गवर्न करने वाले को क्या बोलते हैं, तरफदार।
आगे अगर हम और भी इम्पोर्टेंट फैक्ट्स देखेंगे इनके, तो यहाँ पर जो भी भूमि का एक भाग जो सुल्तान पे खर्च करता जाता था उसको खलीसा बोला जाता था। ये पॉइंट भी आपको याद रखना है कि खलीसा नामक जो भूमि है ये एक भाग जो सुल्तान के खर्चों के लिए होता था उसको अलग रखा जाता था। और इनके समय पर महमूद गवा के अगर टाइम पे देखोगे तो इन्होंने इंट्रोड्यूस क्या किया था, यूज ऑफ गन पाउडर, क्योंकि मैंने अभी आपको बताया कि बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य के बीच में यहाँ पे हमें युद्ध देखने को मिलता है। तो विजयनगर राजाओं के विरुद्ध जो इन्होंने युद्ध लड़ा था तो इन्होंने यहाँ पे गन पाउडर यानी कि बारूद का यूज यहाँ पे करना शुरू कर दिया था। साथ ही साथ महमूद गवा की अगर हम बात देखेंगे तो इन्होंने कॉलेज बनाया था बिदार में इन अ पर्शियन स्टाइल आर्किटेक्चर, ठीक है। इन्होंने जो कॉलेज बनाया था कहाँ पे, बिदार में बनाया था पर्शियन स्टाइल में। साथ ही साथ आपको ये क्या बात याद रखनी है, 1481 में मोहम्मद शाह द्वारा ने यहाँ पे इन्होंने एग्जीक्यूट करा था इसको। देन फिर दक्कन के जितने भी नोबल्स हमें वहाँ पे देखने होते हैं, फिर ये उनके खिलाफ इन्होंने साजिश रची थी, ठीक है। Deccan nobles plotted against him. तो डेक्कन के नोबल्स मैंने अभी आपको स्टार्टिंग में बताया था, तो डेक्कन के जितने भी नोबल्स हैं फिर सबने क्या हुआ, महमूद गवा के सबने क्या करा, साजिश रचनी उसके अगेंस्ट होने शुरू हो गए थे। तो ये महमूद गवा के बारे में आपको इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स याद रखने हैं, ठीक है। तो यहाँ तक आप लोगों को बात समझ में आ गई है। अब हम बात करेंगे स्टूडेंट, ये आप सभी ने पढ़ा है कि महमूद गवा ने जैसे कि एग्जीक्यूट किया था, उसके बाद हमें यहाँ पे पांच किंगडम भारत के जो हमारी बहमनी साम्राज्य है ये पांच हिस्सों में विभाजित हो गए थे। ये बात आपने ये सभी देखी। ये बात आपको याद रखनी जो महमूद गवा के एग्जीक्यूशन के बाद उसकी निष्पादन के बाद की ये प्रक्रिया है, जब यहाँ पे हमें बहमनी साम्राज्य पांच राज्यों में ये बढ़ चुका था। तो सबसे पहले अगर आप लोग देखोगे तो निज़ाम शाही अहमदनगर, आदिल शाही का देखोगे तो बीजापुर, कुतुब शाही का गोलकोंडा, इमाद शाही का बेरर और बारिश शाही का बिदार। तो आपको ये सारे पॉइंट याद रखने हैं। आपको मैं मैप अगर स्टूडेंट दिखाऊं तो मैप आप लोग यहाँ पे पूरा बहमनी साम्राज्य का देख सकते हैं। ये पूरा आप लोग यहाँ पे देख सकते हो कि ये रहा आपका बेरार, ठीक है। तो ये पूरा आप ये पूरा डेक्कन का हिस्सा जो आप लोग यहाँ पे ग्रीन वाला हिस्सा देख रहे हो ना, इसी के लिए बहमनी साम्राज्य और विजयनगर साम्राज्य के इस, इस यहाँ पे इसको जीतने के लिए आपस में इनकी लड़ाई होने लग गई थी। तो अब हम इन पांचों के बारे में पढ़ेंगे, जितने भी इंपॉर्टेंट फैक्ट्स है आपको ये भी एग्जाम में लिखने हैं इन पांचों के बारे में। तो आइए चलिए इसको भी एक एक करके समझ लेते हैं। तो ये स्टूडेंट आपको यहाँ पे इंग्लिश में और हिंदी दोनों में देखने को मिलेगा, ठीक है।
तो आप किसी में भी पढ़ सकते हैं, बट आप लोगों को यहाँ पे ध्यान से समझना है। अगर मैं बात करूँ निज़ाम शाही की, जैसे पहला अगर हम बात करेंगे निज़ाम शाही जो अहमदनगर के, तो ये किसने, इन्होंने ही इसकी स्थापना की थी और इन्होंने it was conquered and annexed by Shahjahan in 1633। तो इनका टाइम पीरियड आप यहाँ देख लो, 1490 से 1633 इन्होंने अहमदनगर में यहाँ पे शासन किया था, जीत लिया था, उस पर कब्जा कर लिया था। दूसरी अगर हम बात पढ़ेंगे आदिल शाही बीजापुर की, इन्होंने 1490 से लेकर के 1686 तक यहाँ पर इन्होंने रूल किया। तो यूसुफ आदिल शाही यहाँ पे इन्होंने भी इसकी स्थापना की थी। फेमस अगर हम बात करेंगे तो गोल गुम्बज इन्होंने बनवाया था। तो आप ये भी पूछा जाता है, जैसे कि आप लोग इन फ्यूचर नेट, जे आर एफ या किसी भी एंट्रेंस एग्जाम या किसी भी एग्जाम की तैयारी करोगे तो ये पूछा जाता है कि गोल गुम्बद जो है वो किसके द्वारा बनाया गया था, तो वो मोहम्मद आदिल शाह द्वारा ये बनाया गया था और इन्होंने बीजापुर को जीत लिया था, ठीक है, और annex by the Aurangzeb in 1687। ये शाहजहां के समय पर इन्होंने इसको कब्जा में लिया था और इन्होंने औरंगजेब के समय पर 1687 में। आपको ये मुगल रूलर भी साथ-साथ याद रखने हैं। नेक्स्ट मैं अगर बात करूं कुतुब शाही ऑफ गोलकोंडा, तो ये आपका 1518 से लेकर के 1687 तक का टाइम है। ये आपका बनाया था मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने। ये फेमस थे, इन्होंने क्या बनाया था, गोलकुंडा फोर्ट, और उसकी राजधानी भी इन्होंने ही बनवाई थी। तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने क्या किया था, फाउंड किया था हैदराबाद सिटी, जिसको आज इसका जो ओरिजिनल अगर आप नाम देखोगे तो भाग्यनगर इसका ओरिजिनल नेम है, और इन्होंने ही चार मीनार बनाया था। वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट है इसका, चाहे तो स्टूडेंट स्क्रीनशॉट ले लेना, लेकिन एग्जाम में यहाँ हर एक एग्जाम में, एंट्रेंस एग्जाम में, कॉम्पिटिटिव एग्जाम में यहाँ से क्वेश्चन आपको ज़रूर देखने को मिलेगा कि गोल गुम्बज किसने बनवाया था, हैदराबाद जो सिटी है उसको किसने फाउंड किया था, तो मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने किया था, ठीक है। और साथ ही साथ इन्होंने चार मीनार भी बनाया था और इन्हें एनेक्स किया गया तो ये भी औरंगजेब के टाइम पर 1687 में। नेक्स्ट मैं अगर बात करूं इमाद शाही ऑफ बेरार की, तो ये बेरार जगह 1490 से लेकर के 1574 एडी तक इसको फाउंड किसने किया था, आपके फतेहुल खान इमादुल मुल्क ने। इनकी राजधानी इनकी क्या थी, दौलताबाद, और इन्होंने rule annex by the ruler of Ahmednagar. अब लास्ट अगर हम बात करेंगे बारिश शाही ऑफ बीरार 1528 टू 1690 तक, तो इनके फाउंडर कौन थे, अलीवर्दी, और इन्होंने बीजापुर रूलर के साथ, ठीक है, आप लोग यहाँ देख सकते हैं इनको यहाँ पे क्या किया गया। आप ये हिंदी वाले स्टूडेंट भी आप लोग यहाँ पे बहुत अच्छे से समझ सकते हैं। अहमदनगर के निजाम शाही थे, इनके संस्थापक अहमद निजाम शाही थे। इन्होंने 1633 में शाहजहां ने जीत लिया था और कब्जा कर लिया था। क्लियर हो गया, इसको किसने जीता, शाहजहां ने। बीजापुर के आदिल शाही की अगर मैं बात करूं तो यूसुफ आदिल शाह ने इसके फाउंडर रह चुके हैं और इन्होंने गोल गुंबज का निर्माण किया था। क्लियर हो गया। और औरंगजेब ने बीजापुर पर विजय प्राप्त की थी और उसको कब्जा कर लिया था। ये शाहजहां ने सिर्फ पहला वाला याद रखना, अहमदनगर पे कब्जा करा था। क्लियर हो गया। लेकिन मैं बीजापुर और गोलकुंडा की मैं बात करूं तो ये किसने, औरंगजेब ने किया था। तो यहाँ पर आप देखोगे मोहम्मद कुली कुतुब शाह ने गोलकुंडा यहाँ पे इसकी स्थापना की थी और ये फेमस थे गोलकुंडा किले का, क्योंकि इन्होंने ही इसका निर्माण किया था और उसकी राजधानी बनाई थी। नेक्स्ट अगर मैं बात करूँ, मैंने जैसे कि अभी आपको बताया था कि मोहम्मद कुतुब अली शाह जो है इन्होंने हैदराबाद शहर बनाया था, ठीक है, और चार मीनार का यहाँ पे इन्होंने निर्माण भी किया था। इसे औरंगजेब ने 1687 में मिला लिया था अपने में ही, ठीक है। यहाँ पर तो इन्होंने कब्जा कर ही लिया था, अब इसको भी अपने हिस्से में मिला लिया। फिर आते हैं बरारी के इमाद शाही ने, तो फतेमुल्ला खान है, इसकी राजधानी दौलताबाद थी और अहमदनगर के शासकों द्वारा इसको अब अपने अंदर यानी कि ये शाहजहाँ वाले हिस्से में चला गया। नेक्स्ट अगर हम बात करेंगे तो बिदारी के जो बरीद शाही हैं इसके फाउंडर अली बलोदे थे और बीजापुर शासक द्वारा इसको एनेक्स कर लिया गया। क्लियर हो गया। तो बीजापुर वाले यानी कि आपके कौन, औरंगजेब में चला गया। तो ये वाले हिस्से में आप लोगों को ऐसे एक दूसरे से कनेक्ट करके कनेक्ट करके बनाओगे तो आपको ये इजीली से याद हो जाएंगे। आपको ये स्क्रीनशॉट ले लो, हिंदी या इंग्लिश दोनों स्टूडेंट, यही सारे पॉइंट आपको इंपॉर्टेंट पॉइंट याद रखने हैं। बाकी आप इसको और डिटेल में खोल के अपने एग्जाम में लिख सकते हैं। बाकी अगर आप कोई भी एंट्रेंस एग्जाम, कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए इतना सफिशिएंट होगा, क्योंकि आपके एग्जाम में यहीं से क्वेश्चन आपको देखने को मिलता है। तो यहाँ तक आप सबको बातें समझ में आ गई कि किसने क्या चीज़ बनाई थी, किसने किस चीज़ की स्थापना की थी, किसने किस चीज़ का निर्माण किया था और कौन से टाइम पीरियड पे किया था। ये सब कुछ आपको अपने एग्जाम में लिखना है। अगर आप लोग ईयर लिखेंगे साथ ही साथ आपको हाईलाइट करना है, जैसे कि आप लोग यहाँ देखिए, जैसे मैंने गोल गुंबद यहाँ पे हाईलाइट किया है, ठीक है, गोलकुंडा फोर्ट, तो आप लोगों को ऐसे हाईलाइट करके अपने एग्जाम में दिखाना है, ताकि हाईलाइट भी करना है और साथ ही साथ आपको किसने क्या बात बोली उसका नाम भी हाईलाइट करना है। पूरी कोशिश करना। यहाँ मैं इग्नू वाले स्टूडेंट के लिए बता रही हूँ कि आप लोग जब अपने एग्जाम में आंसर भी लिखेंगे तो अगर आपको कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट भी पता है कि किस स्कॉलर ने किस लिए किस बात में क्या बोला था, तो आप वो रिलेटेड भी बात बोल सकते हैं कि किसी ने किसी के लिए क्रिटिसाइज़ किया था या किसी ने किसी के कोई अगेंस्ट थे, वो सारी बातें भी आप अपने एग्जाम में लिख सकते हो। लेकिन अगर मैं आपको बैक करके एक चीज़ बता दूं, जैसे कि मैंने अभी आपको यहाँ पे कराया कि हुमायूं शाह ने यहाँ पे देखो मलिक तुजुर ये उपाधि दी थी इसको, तो ये पॉइंट भी आपको एग्जाम में लिखना है और इसको हाईलाइट करना है, ठीक है। तो इससे टीचर को लगेगा कि आपने यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ें लिखी हैं, आप लोगों ने मेनली फोकस करा कि किसने किस चीज़ की उपाधि दी है। वरना सिर्फ स्टूडेंट अगर आप लोग देखोगे, मैंने आप लोगों के लिए वीडियो इसलिए बनाई है ताकि मैं आपको बता सकूँ, आप ऐसा वैसा कुछ नहीं लिख सकते, एग्जाम में मार्क्स आपके डिडक्ट हो जाएंगे। मैंने यहाँ पे ये पॉइंट इसलिए लिखा है, बाकी आप कुछ भी ठीक है, क्योंकि आप लोगों को बता दूं जैसे कि किंगडम है इसको एट प्रोविंस में डिवाइड किया गया, इसको तरफ बोला गया और तरफ को जो गवर्नर किया था तरफदार बोला गया। ये सब कुछ आपको इसी वे में लिखना है तो आपके एग्जाम में मार्क्स बहुत अच्छे आने वाले हैं, क्योंकि इसी तरीके से इग्नू चाहता है कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा आप हिस्टोरियंस के बारे में बताओ, स्कॉलर्स ने क्या बात करी, या किसने कौन सी उपाधि ली, या किसने किसको कौन सी उपाधि दी, कौन कब तक शासन करा। अगर आप ये सब, क्योंकि हिस्ट्री है, अब आप लोग एमए कर रहे हैं तो कोई छोटी बात तो है नहीं, बड़े हैं तो आप लोगों को जो अपनी राइटिंग स्किल है वो भी अच्छी होनी चाहिए। तो स्टूडेंट इसीलिए मैंने आपको यहाँ डिटेल में यहाँ तक यहाँ समझा दिया कि आपको किस वे में भी लिखना है। I hope आपको यहाँ तक तो सारी बातें समझ में आ गई। आगे बढ़ेंगे, अब हम बहमनी साम्राज्य का कुछ आर्ट और आर्किटेक्चर देख लेते हैं कि वहाँ की आर्किटेक्चर कैसी थी। क्लियर हो गया। वहाँ की अगर वास्तुकला की बात करूँ तो वो कैसा था, तो आर्किटेक्चर अगर देखोगे तो ये सबसे ज़्यादा इन्फ्लुएंस था पर्शियन आर्किटेक्चर पर, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में भी बताया था। दे इनवाइटेड आर्किटेक्ट, तो ये क्या करते थे, जो आर्किटेक्चर को बुलाते थे वो कहाँ से होते थे, पर्सिया से बुलाते थे, टर्की और अरेबिया से बुलाते थे यहाँ के, ताकि ये लोग यहाँ पे अपना आर्किटेक्चर जो अपनी चीज़ें बनवा सके। गुलबर्गा फोर्ट अभी हमने देखा, जामा मस्जिद जो था जो गुलबर्गा में था, बिदार फोर्ट आपने देखा, मदरासा जो महमूद गवन ने बिदार में बनवाया। तो ये सारी की सारी आर्किटेक्चर कंट्रीब्यूशन अभी आपने यहाँ पे देखी है। तो ये सारे योगदान हमने अभी बहमनी साम्राज्य में देख लिया था, ठीक है। अगर मैं बात करूँ गोल गुम्बज में, मैंने अभी आपको बताया, तो गोल गुम्बज मैंने आपको बताया था कि मोहम्मद आदिल शाह द्वारा ये बनवाया गया था। अगर हम बात करेंगे तो ये किस लिए फेमस है, विस्परिंग गैलरी से फेमस है। अब आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएंगे कि विस्परिंग गैलरी के नाम से ये फेमस क्यों था। आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा, मैं देखना चाहूँगी कि कितने स्टूडेंट को ये बातें पता है कि इसको विस्परिंग गैलरी क्यों बुलाया जाता था, ठीक है। तो पूरी कोशिश करना, मैक्सिमम जितना हो सके आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। नेक्स्ट मैंने अभी आपको क्या बताया कि इब्राहिम आदिल शाह ने इंट्रोड्यूस किया था दाखनी, ठीक है। इन्होंने जो अपनी दरबारी भाषा के रूप में पारसी के स्थान पर इन्होंने दाखनी की शुरुआत की थी। याद रखना, ये जो बहमनी साम्राज्य हम पढ़ रहे हैं, इन्होंने पर्शियन को अपनी कोर्ट लैंग्वेज बनाने की जगह इन्होंने दाखनी का यहाँ पे इन्होंने लैंग्वेज को यहाँ पर इसको इंट्रोड्यूस किया, इसको ज़्यादा इम्पोर्टेंट किया, समझा किसने, इब्राहिम आदिल शाह ने। तो आप लोगों को यही करना है, जैसे ऐसे टर्म्स हैं, ठीक है, जैसे कि अभी आपने देखा आर्ट और आर्किटेक्चर है, आपको सारी बातें लिखनी है, क्योंकि 10 नंबर में अगर आप बहमनी साम्राज्य के एग्जाम में आएगा तो आपको इतना ही पॉइंट लिखना है, क्योंकि आप लोग जानते हैं 10 मार्क्स में आपको सिर्फ two twenty sorry two fifty words ही आप सबको यहाँ पे लिखने हैं। तो आपको सिर्फ जितने पॉइंट्स जितने वर्ड्स में बोला गया, अगर आप पूरी कोशिश करो कि आप इसी तरीके से ही उसको बनाओ और बताओ ताकि टीचर को भी अच्छा लगे। जैसे कि अब आपको मैंने यहाँ पे दिखाया कि आप लोगों की ये इतने हिस्से में बटा हुआ है, ठीक है। तो आपको ये दिखाना है कि हमारा बहमनी साम्राज्य जो पांच किंगडम में बटा हुआ था, ठीक है। तो ये आप एक एक करके समझा सकते हैं इसलिए इजली तरीके से, जैसे कि मैंने आपको यहाँ पॉइंट टू पॉइंट दिखाया है, तो आप इसको एज बॉक्स के थ्रू भी बता सकते हैं। मैं आपको साथ ही साथ बता भी रही हूँ कि एग्जाम आपको कैसे लिखना है ताकि आपके मार्क्स आपके एग्जाम में अच्छे हैं। तो आप लोग छोटा-छोटा करके आप दिखा सकते हैं, जैसे कि आप अपने एग्जाम में नोट्स बनाते हैं कि नादिर शाह ने ये इसके फाउंडर रहे हैं और ये इसका कॉन्कर है, इन्होंने ये जीता था, शाहजहां ने इसको जीत लिया था अपने समय पर। इस तरीके से और हाईलाइट कर देंगे तो आप लोगों के मार्क्स बहुत अच्छे आने वाले हैं। तो इससे क्या होगा, आपको ज़्यादा कुछ नहीं लिखना पड़ेगा, आपको ज़्यादा कुछ याद नहीं करना पड़ेगा, कम लिखो लेकिन अच्छा लिखो तो आप लोगों को बहुत अच्छे से इजीली से मार्क्स मिल जाएंगे। वरना इग्नू में आप लोग बहुत से बच्चे ऐसे होते हैं सिर्फ ब्लू पेन से बस कुछ भी बस लिख कर आ जाते हैं, तो आपको पता अगर आप अब आप यही देख लो, अगर सिर्फ ब्लू ब्लू ब्लैक ब्लैक से अब आप सिर्फ लिख के चले आओगे तो हमें क्या पता कौन सी चीज़ कहाँ है, उसमें से इंपॉर्टेंट चीज़ें आपने क्या लिखी है। इसलिए मैं आपको बोल रही हूँ पूरी कोशिश करो कि अच्छे तरीके से अपने एग्जाम को करके आओ, हाईलाइट करके आओ, पॉइंट को दिखाओ, टर्म्स को दिखाओ और जो अच्छी चीज़ें उनको दिखाओ कि हाँ हमने ये लिखा और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपने क्वेश्चन में पूछा है, हमने उसका आंसर दिया है। तो इसी तरीके से स्टूडेंट आपको ये चीज़ें करनी है। तो स्टूडेंट ये था आज का आपका पूरा आर्क और आर्किटेक्चर बहमनी साम्राज्य का। मैंने आपको ये पूरा कंप्लीट पढ़ा दिया है, आप सिर्फ इतना ही लिख देना, आपके एग्जाम में बहुत अच्छे मार्क्स आएंगे। मैंने पूरी कोशिश की मैक्सिमम चीज़ें आपको यहाँ करा दूँ। नीचे Telegram Channel का लिंक मैंने आपको दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेकआउट कर सकते हैं, नहीं तो आप सर्च कर सकते हैं हिस्ट्री, हिस्ट्री आप लोग देखें हिस्ट्री स्क्वाड विद सिद्धि, ये मैंने पूरा यहाँ पे नीचे यहाँ पे लिख रखा है। बहुत से स्टूडेंट को नहीं मिलता है, लिंक ओपन नहीं होता, तो आप लोग सर्च भी कर सकते हैं। नहीं तो साथ ही साथ आपको दो चैनल हैं, वो दोनों चैनल ज़रूर ज्वाइन कीजिए, वहाँ हम लोग पीडीएफ भी शेयर करते हैं। आपके कोई भी डाउट क्वेरी आप मुझसे वहाँ पे पूछ सकते हैं। नेक्स्ट टॉपिक आप लोग किस पे चाहते हैं मुझे ज़रूर बताइए, क्योंकि आप जानते हैं इग्नू के एग्जाम आने वाले हैं, बहुत ही कम टाइम है, मे बी वो पोस्टपोन भी हो सकता है, लेकिन हमें अपनी तैयारी बेस्ट करनी है। ये जो मैंने आपको आज की क्लास में पढ़ाया है ये आपकी हर एक लेवल की तैयारी के लिए, तो इसको अच्छे से नोट्स ज़रूर बनाइएगा। जो भी मैंने पढ़ाया है अगर आप खुद से नोट्स बनाएंगे तो आपको ये सारे पॉइंट्स याद रहेंगे और लाइफ टाइम तक याद रहेंगे। आई होप आपको मेरी आज की क्लास पसंद आई होगी, तो कमेंट करके ज़रूर बताना मेरे पढ़ाने का तरीका आपको पसंद आया या नहीं, ये टॉपिक और कॉन्सेप्ट आपको क्लियर हुआ या नहीं। तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज की क्लास में बस इतना ही। वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना। अभी तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लो, क्योंकि आगे मैं ऐसी बहुत सी वीडियोस लेकर के आने वाली हूँ। दिल्ली सल्तनत में वर्ल्ड हिस्ट्री, मेडिएवल, ऐसी बहुत सी मैं यहाँ पर वीडियोस लेने वाली हूँ, तो उसके लिए मेरे साथ बने रहिए। चैनल सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन ज़रूर प्रेस करना। मेरी यहाँ पे अगर आप बात करेंगे रात के 10 बजे मेरे चैनल पे आपको वीडियो देखने को मिलेगी स्टूडेंट, तो उसके लिए अपडेट हमेशा रहिए। Telegram Channel ज्वाइन कर लीजिए, बहुतों को लिंक मैं वहाँ पे सेंड कर देती हूँ जब भी मेरे चैनल पे वीडियो आती है, तो उसके लिए अपडेट पाने के लिए मेरे साथ बने रहिए। कोई भी डाउट कोई भी क्वेरी है मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, अदरवाइज मैसेज के थ्रू आप मुझसे पूछ सकते हैं। तो चलते स्टूडेंट मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। आज की क्लास कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Okay student, thank you for watching.